किपनी फेलियर की समस्या बढ़ती जा रही है, लेकिन डोनर पूल बहुत छोटा है, काड़ेवरी ट्रांस्प्रांट भारत में उतना परिपक नहीं हुआ है, खास तोर पे नॉर्थ इंडिया में ये कम है, तो ये जरूरी है कि जो डोनर पूल है उसे बढ़ाएं, तो पहले तो HLA मैच करना, ब्लड ग्रूप मैच करना ये बड़ा जरूरी माना करते थे, लेकिन विगत दो दशकों में जो शोध हुआ है, उससे साइंस नितनी तरके करनी है, कि HLA बारियर और ABO बारियर को हम क्रॉस कर सकते हैं, तो आज ये संभव है कि ब्लड ग्रूप ओस अज और एक ब्लाच नहीं भी गरें कृटनी ट्रांसप्रार कर सकते हैं, अब मान लेजिए कि डोनर रूरोल ग्रूप में किड्नी डोनेट कर सकता है, और अगर रिशिपीयार ग्रूप अब ले सकता है, तो ये तो पुरानी बात है, प्लस और मैनस जो आरेज फ् contracting है, कि T poverty में अगय को दे सकता है के साथ्बी के सकता है समझश्य तब आती थी जब डोनर ए या को बोल्ट हो बोल्टा और कि दो इसमें क्या करते हैं कि उस मरीज में डोनर के ब्लाद ब्लर ग्रूप के अगेस्ट कितना जहर है कितना एंटीबेडी है उसको नापते हैं बहुत सरल प्रक्रिया है हर जगा उपलब्द है एक बटा दो एक बटा चार एक बटा आठ एक बटा सोला ऐसे करके टाइटर आते हैं और जब एक आइडिया लग जाए कि डोनर के खिलाफ रेसीपियंट के खून में एंटीबेडी टाइटर कितना है तो एक बहुत सरल प्रक्रिया है जिससे ये ब्लर ग्रूप के अगेस्ट के एंटीबेडीज को हम ठीक कर देते हैं और ब्लर ग्रूप बदल करके भी किड्नी ट्रांस्प्लांट आसानी से कर सकते हैं तो जो अग्यो इंद्कंपटिबूर्ट ट्रांस्प्लांट का जो नौर्मल ट्रांस्प्लांट और इस ब्लर ग्रूप होता है उससे कोई खास कम नहीं है अकार्श शूपर शॉनीटीЙ होस्पिटल में कम्प्लीकेटड ट्रांस्प्लांट की सुधव उपलब्द है और हम लोग आ ब्लड ग्रुप बदल करके जो ट्रास्परांट करते हैं जिसे टेक्निकली एब्यो इंकम्पैटिबल ट्रास्परांट बोलते हैं हम लोग रूटीन मैनल में कर रहे हैं तो किद्नी फेलियर के मरीद इन सुधाओं का लाब हमारे हां उठा सकते हैं